नमस्कार दोस्तो आप सबी के एक और नई वीडियो पर श्वागत था दोस्तो आज की इस वीडियों आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी गाड़ी का इंसुरेंस किस प्रकार से चेक कर सकते हैं दोस्तो आपने कुछ समय पहले अपना इंसुरेंस कराया था और वहां से आपका इंसुरेंस को सर्टिफिकेट भी मिला हुआ था पर वह आपको नहीं मिल पा रहा है कहीं खो गया या फिर चोरी हो गया है और आपको इंसुरेंस की जरुवत पढ़ रही है पर आप इंसुरेंस नहीं निकाल पा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा प्रोसेस बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपनी गाड़ी का इंसुरेंस इसली चेक कर पाएंगे और उसके बाद में आप उसका सर्टिफिकेट डाउन्डोड करकर करके अपने इंसुरेंस को कहीं पर भी दिखा सकते हैं या फिर आप इंसुरेंस के लिए क्लिम भी कर सकते हैं तो किस परकार से आपको अपनी गाड़ी का इंसुरेंस को चेक करना है क्या प्रोसेस होने वाला है कंप्रीट जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ तो वीडियो को अप्लास तक जरूर देखेगा फ्रेंस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करने के बाद नॉटिफिकेशन बेल को ओल पर किलिक कर लिजीगा क्योंकि ऐसे यूज़ पुल कॉंटेंट में आपके लिए लाता रहता हूं तो चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोवाइल आप ट्रांस्पोर्ट एंड हाइवेज यानि कि आप मिनिस्ट्री ओफ रोड ट्रांस्पोर्ट एंड हाइवेज की ऑफिसल पूर्टल पर आप आ चुके हैं इस पूर्टल का डारेक्ट लिंक की वीडियो की डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा उस पर क्लिक करके भी आप इस पूर्टल पर आ सकते हैं इस पूर्टल पर आने के बाद में दूस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फॉर्मेशनल सर्विसेज सिंप्ली आपको इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा तो यहा continue पर click करने के बाद में आपने जो भी mobile number डाला था उस mobile number पर एक OTP जाएगा उस OTP को यहाँ पर आपको fill up कर देना है उसके बाद में आपको verify बटन पर click कर देना है verify पर click करने के बाद में देख सकते हैं vehicle registration status RC status अब यहाँ पर आपको vehicle number डालना है यहाँ पर आपको capture fill up करना है और one search पर आपको click कर देना है one search पर click करते ही दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं RC status आ चुका है यहाँ पर गाड़ी number आ जाएगा यहाँ पर status active देख सकते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर insurance details सो हो करके आ रही है जिसमें की company देख सकते है go digit general insurance limited आ रही है वै insurance का status check कर सकते हैं कि कब तक इसकी validity है और क्या policy number है तो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है कि आप अपने insurance को किस परकार से check कर सकते हैं तो इसी परकार से दोस्तों आप अपने किसी भी vehicle का insurance को check कर सकते हैं आप किस परकार से आपको अपने vehicle का insurance certificate को download करना है इस पर मैंने प लाइक कीजिगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ओल पर कलिक कर लिजिगा क्योंकि ऐसे यूसफुल कॉंटेंट मैप के लिए लाता रहता हूं और दोस्तों अगर आप मेरे से कुछ पूचना चाहते हैं या कुछ सुजाब देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मेरे इस्टाग्राम पर मेसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो मिलते हैं दोस्तों क्लिक और नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जैहि झाल